गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आज हमारा नेक्स्ट टॉपिक है FormationOfDifferentTypesOfImageByAConcaveMirror। यानी कि हम एक जो हमारे पास कनकेव मिरर है उससे हम कितने डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स की इमेज प्राप्त कर सकते हैं। अब आप कहोगे सर ये किस प्रकार से हो सकता है? ऐसा हो सकता है क्योंकि हमारा क्या है, तो डिफरेंट टाइप की जो हमारी इमेज हमें मिलती हैं वो डिपेंड करती हैं कि जो कनकेव मिरर है हमारा उसके आगे हम ऑब्जेक्ट को अपने कहाँ रखते हैं। किसके ऊपर डिपेंड करती है? ऑब्जेक्ट के ऊपर। अब ऑब्जेक्ट को कहाँ पर रखते हैं, इसका मेन क्या है? इसका मेन ये है कि भी देखो हमारा कोई भी कनकेव मिरर है उसका अपना एक पोल होता है, फोकस होता है, सेंटर ऑफ कर्वेचर होता है, ठीक है, या सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे की जो जगह होती है। तो हम यहाँ पर इनके अलग-अलग पोजीशन पर हम अपने ऑब्जेक्ट्स को रखते हैं और उसके अकॉर्डिंग हम क्या करते हैं, डिफरेंट डिफरेंट टाइप की हमें इमेज फॉर्म होती है। और आज हम इसी वीडियो के अंदर पहले मैं आपको ये बताऊंगा कि हम कौन-कौन सी इमेज किस-किस प्रकार से अब बनाएंगे, यानी कि कहां-कहां पर हम ऑब्जेक्ट को रखेंगे, पहले उसको स्टडी करेंगे। उसके बाद उनको डीपली स्टडी करेंगे कि अगर हम यहाँ पे रखते हैं तो यहाँ पर इमेज क्यों बनती है, वो कैसी होगी, मीन वर्चुअल होगी, रियल होगी या इन इरेक्ट होगी, इन्वर्टेड होगी, ये सब बातें हम उनके अंदर स्टडी करेंगे वन बाय वन करके। और ये सभी स्टडीज रिलेटेड होंगी किससे, कनकेव मिरर से रिलेटेड, ठीक है। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो इसी के साथ। और अगर अभी तक भी आपने ये वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दो भाई, ठीक है। वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और अगर फिर भी अगर आपकी वीडियो पूरा देखने के बाद, हम्म, एक बात और नोट कीजिए कि आप हमेशा क्या करते हैं, स्टार्टिंग का कुछ पार्ट देखते हैं वीडियो और फिर वीडियो पॉज करते हैं, बंद कर देते हैं। ऐसा मत कीजिए, आप जब भी वीडियो देखें कंप्लीट देखें। उससे क्या होगा कि आपको जो डाउट्स रह जाते हैं, आप क्या सोचते हो कि यहाँ पे वो समझ में नहीं आया, तो उस वीडियो को वहीं पे पॉज कर देते हैं। प्लीज़ मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, जब भी देखो तो वीडियो को कंप्लीट देखो, आपको वो टॉपिक हंड्रेड परसेंट क्लियर होगा, समझ में आएगा, ठीक है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो इसी के, और अगर आपको फिर भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है तो कमेंट्स बॉक्स में नीचे लिख के बता सकते हैं, मैं आपकी प्रॉब्लम्स को दूर करने की पूरी पूरी कोशिश करूंगा, ठीक है। और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। सब्सक्राइब का बटन का नीचे होता है, बिल्कुल यहाँ पर हमारा किसका बटन होता है, सब्सक्राइब का, रेड कलर का होता है ना, जिसके साइड में एक बेल सी बनी होती है, ठीक है, वही उसको प्रेस कर दीजिएगा, ठीक है। तो अब स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो ऑन टॉपिक्स।
FormationOfDifferentTypesOfImageByAConcaveMirror, ये हमारा क्या है, टॉपिक है। ये मैंने आपके लिए मिरर बनाया। कैसा मिरर है? Concave mirror. कैसे स्टडी करते हैं, कनकेव मिरर है या क्या है, वो हम पहले स्टडी कर चुके हैं। अगर अभी तक भी आपने वो वीडियो नहीं देखी तो मैं ऊपर आपको लिंक प्रोवाइड करा देता हूं, आप वहां से जाके देख सकते हैं। ठीक है, अब ये यहाँ पर ये क्या हमारा पोल है, focus है, सेंटर ऑफ कर्वेचर है, इन्फिनिटी, इनसे रिलेटेड भी पहले हम वीडियो बना चुके हैं। अगर आपने वो भी नहीं देखी तो वो भी आप जाके देख सकते हैं, मैं उसका भी लिंक आपको आई बटन पे ही प्रोवाइड करा देता हूँ। ठीक है, अब यहाँ पर हमारी डिफरेंट टाइप की इमेज बनती हैं। अब मैंने जैसा कि आपको बताया कि हम किसके अकॉर्डिंग बनाते हैं इमेज हमारी, कि हम ऑब्जेक्ट को, यानी कि जो हमारा ऑब्जेक्ट है जिसकी हमें इमेज प्रिपेयर करनी है या इमेज फॉर्म करनी है, उसको कहाँ पर रखते हैं, उसके अकॉर्डिंग हमारा क्या बनता है, इमेज बनती है। क्या बनती है? इमेज बनती है। अब कहाँ कहाँ पे रख सकते हैं, जैसे ये पोल है, ये क्या है, focus. तो हम पहला जो पॉइंट आता है किसके बीच में रखते हैं, between the pole and focus, यानी कि हम ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखें, ये पोल है हमारा और ये क्या है, focus. इनके यहाँ कहीं पर भी आप रख सकते हो, यहाँ रख सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं, यहाँ रख सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग हमारी क्या होती है, इमेज फॉर्म होती है। ठीक है, सेकंड केस क्या आता है हमारा, एट द focus, कि हम कहाँ पर रख दें, बिल्कुल focus के ऊपर ही हम अपना क्या रख देते हैं, ऑब्जेक्ट को रख देते हैं। तो उससे जो इमेज प्रिपेयर होगी वो कैसी होगी वो हम स्टडी करेंगे आगे। थर्ड पॉइंट जो आता है हमारा वो आता है between the focus and centre of curvature, यानी कि focus और सेंटर ऑफ कर्वेचर, यानी कि आप यहाँ पे रख सकते हैं ऑब्जेक्ट, यहाँ यहाँ रख सकते हैं, लेकिन focus पे और सेंटर ऑफ कर्वेचर पे नहीं, इन दोनों के बीच में कहीं भी प्लेस किया जा सकता है ऑब्जेक्ट को। फोर्थ पॉइंट आता है at the centre of curvature, कहां पर रखें हम, सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर रख दें। अब focus पे नहीं रखना, अब हमें कहां रखना है, सेंटर ऑफ कर्वेचर। और उसके बाद beyond the centre of curvature, यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर से आगे कहीं भी, यहाँ यहाँ कहीं भी रख दें। और लास्ट जो आता है हमारा वो आता है एट द इन्फिनिटी, यानी कि बहुत बहुत ज़्यादा दूरी से कोई ऑब्जेक्ट हमने रख दिया तो उसकी इमेज किस प्रकार से फॉर्म होती है। तो यही हमारे पॉइंट हैं जो किससे रिलेटेड है, concave mirror से रिलेटेड। हमें इनको एक एक करके हम सभी सिक्स के सिक्स पॉइंट को स्टडी करेंगे कि इनके अंदर जो हमारी इमेज प्रिपेयर हो रही है वो कैसे हो रही है, रे डायग्राम उनका कैसे बनेगा और वो वर्चुअल बनेंगी या इरेक्ट बनेंगी या कैसी बनेंगी, तो वो कंप्लीटली हम इसके अंदर स्टडी करेंगे। अब अगर आप ये नोट करना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। हम जो सबसे पहले स्टडी करने वाले हैं वो है between the poles and focus. ठीक है, तो आप ये नोट कर लीजिए अगर आप नोट करना चाहते हैं तो।
अब हम जो स्टडी कर रहे हैं भाई वो हमारा केस फर्स्ट है। केस फर्स्ट के अंदर क्या है कि हमारा जो ऑब्जेक्ट है हम उसको कहाँ पर रखते हैं, focus और पोल्स के बीच में, ठीक है। तो उसी को हमें स्टडी करना है कि इससे जब हम ऑब्जेक्ट को focus और पोल के बीच में रखते हैं तो हमारी जो इमेज की फॉर्मेशन होती है वो कहाँ होती है और किस प्रकार से होती है। और यहाँ पर जो हम यूज कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं, वही फोर रूल्स जो हमने स्टडी कर चुके हैं पहले ही किए थे ना हमने फोर रूल्स, ठीक है। I hope आपने वो स्टडी कर लिए होंगे, ठीक है। तो अब हम उन्हीं का यूज करके स्टडी करते हैं इसको। अब यहाँ पर हम क्या लेते हैं, हमने ये एक ऑब्जेक्ट लिया है इस पॉइंट के ऊपर, ये क्या है हमारा focus और ये क्या है पोल्स। Focus और पोल के बीच में हमने क्या रखा है, ऑब्जेक्ट। अब जो ये एरो दिखाया गया है ये ऑब्जेक्ट का क्या हमारा हेड है, और जो ये नीचे होता है ये क्या हमारा लोअर पार्ट या फिट कह सकते हो आप, ठीक है। अब यहाँ से जब कोई भी रे ऑफ लाइट, हमने स्टडी किया है कि अगर कोई भी रे ऑफ लाइट पैरेलल आती है किसके, प्रिंसिपल एक्सिस के, तो हम क्या करते हैं, थ्री प्रकार से ले सकते हैं हम। इसमें फोर्थ रूल नहीं लगेगा। वो कौन सा है रूल जो नहीं लगेगा, वो ये है कि भाई अगर कोई रे ऑफ लाइट आती है जब तो focus से क्रॉस करती है तो प्रिंसिपल एक्सिस से पैरेलल में जाती है, ये हमने रूल स्टडी किया था। लेकिन अब देखो अगर कोई लाइट यहीं से क्रॉस कर जाएगी तो क्या होगा, वो इसको कैसे टच करेगी, नहीं कर पाएगी। और अगर हम नीचे से देखेंगे तो जाएगी वो उस प्रकार से, ठीक है। तो इसलिए हम उस रूल का यहाँ पे यूज नहीं करते, हम थ्री रूल्स हमारे जो लेफ्ट हैं उनमें से किन्हीं भी दो का यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम जो फर्स्ट रूल यूज करते हैं वो क्या करते हैं कि एक पैरेलल ऑफ लाइट आती है प्रिंसिपल एक्सिस के। पहले क्या हो रही थी, focus से पास हो गए प्रिंसिपल एक्सिस में जा रही थी। अब हम किसका यूज कर रहे हैं कि एक रे ऑफ लाइट आती है हमारी क्या, parallel to the principal axis. क्या है ये, पैरेलल है प्रिंसिपल एक्सिस के, ये क्या है हमारी इंसिडेंट रे, ये इस प्रकार से रे ऑफ लाइट आती है। तो क्या करती है, इस हेड से टच करती है तो ऊपर से गई, तो ये लाइट कहां पर गई, मिरर के ऊपर। ये क्या हमारा concave Mirror है, क्या है ये हमारा concave Mirror, ठीक है, यहां पर जाएगी। अब यहां से टकराने के बाद ये लाइट क्या करती है, focus से क्रॉस करती है। किससे क्रॉस करती है, focus से, ठीक है भाई। ये हमने रूल स्टडी कर चुके हैं पहले ही कि हाँ ऐसा होता है। ये कहां से गई, focus से क्रॉस करती है। अब सेकंड रूल के अकॉर्डिंग हमारा क्या कहता है कि अगर कोई रे ऑफ लाइट हमारी कहां से आए, सेंटर ऑफ कर्वेचर से आए, आप वो यूज कर सकते हैं इसके अंदर, क्योंकि अगर कोई रे ऑफ लाइट कहां से आ रही है, सेंटर ऑफ कर्वेचर से, तो वो क्या करती है, रिट्रेस करती है इट्स ओवन पाथ, अपने पाथ को क्या करती है, रिट्रेस करती है, यानी जिस रास्ते से आई थी उसी से वापस जाती है। तो अगर हम उसको बनाते हैं इस प्रकार से, तो वो क्या करेगी, रिट्रेस करती है। भाई लाइनिंग थोड़ी टेढ़ी मेढ़ी हो जाती है, हिलता रहता है, तो माइंड मत करना। लेकिन जब हम रे डायग्राम बनाते हैं, जब आप कॉपी पे बनाएंगे या नोटबुक में या कहीं पर भी आप बनाते हैं एग्जाम के अंदर भी, तो वहाँ पे आप स्केल का यूज कीजिएगा, आपका डायग्राम कभी गलत नहीं बनेगा। ठीक है, किसका यूज करना आपको, स्केल का यूज करना है। तो हम स्केल का यूज कर सकते हैं यहाँ पर। तो सी सेंटर ऑफ कर्वेचर से हमने लाइट ली, तो ये क्या करती है, रिट्रेस करती है इट्स ओवन पाथ। लेकिन जब हम देखते हैं तो ये जो रेड वाली लाइट आपको दिखाई दे रही है या रेज दिखाई दे रही है, ये कैसी रेज है हमारी, रिफ्लेक्टेड रेज है। और अब आपको कहोगे सर ये तो इंसिडेंट थी, बिल्कुल थी भाई, लेकिन अब क्या करें, ये इंसिडेंट भी यही है और रिफ्लेक्टेड भी सेम पाथ से आ रही है। तो वैसे तो मैंने यहाँ पर ब्लू कलर से आपको इंसिडेंट शो की है, लेकिन यहाँ पर नहीं कर सकते क्योंकि एक ही लाइन के ऊपर आप ब्लू के ऊपर रेड करोगे तो वापस रेड ही हो जाएगा। ठीक है, इसीलिए मैंने इसको रेड से नोट किया। लेकिन अब हम देखते हैं कि यहाँ पर इनके बीच में गैप कम है, लेकिन यहाँ आगे आगे आते आते क्या होता जाता है, गैप बढ़ता जाता है। इट्स मीन कि ये इस साइड में तो इंटरसेक्ट नहीं करेंगी, और हमें इमेज फॉर्म करने के लिए क्या चाहिए, इंटरसेक्ट होना चाहिए। तो इंटरसेक्ट कहाँ कर सकता है, बिहाइंड दी मिरर। यानी कि हम इमेजिनरी लाइन बनाते हैं, इमेजनरी बनाते हैं, ये इस प्रकार से इनको आगे बढ़ा देते हैं। क्या करते हैं, आगे बढ़ा देते हैं भाई, ये इस प्रकार से आगे बढ़ा दिया इनको। तो इसको भी क्या करेंगे हम, पीछे की तरफ आगे एक्सटेंड, पीछे की तरफ एक्सटेंड कर देते हैं। ये इस पॉइंट के ऊपर आके हमारी क्या कर जाती हैं, इंटरसेक्ट करती हैं। जिस पॉइंट पर हमारी ये लाइन इंटरसेक्ट की, कहाँ की, बिहाइंड दी मिरर। कहाँ पर, किसके मिरर, कौन सा मिरर, concave Mirror. ठीक है, तो यहाँ पर हमारी क्या फॉर्म होती है, इमेज फॉर्म होती है। कहाँ पर, एट दैट पॉइंट. तो हमारी यहाँ पर क्या बन जाती है, इमेज फॉर्म होती है। अब अगर हम इस इमेज को देखें तो वैसे देखा जाए तो ये हमारी कैसी है, इमेजिनरी है, इसीलिए मैंने इसको डॉटेड कर दिया है, क्योंकि ये तो कैसी थी हमारी, ऑब्जेक्ट था, रियल था, ठीक है, लेकिन ये इमेज कहाँ बन रही है, मिरर के अंदर। तो हमारी मिरर के अंदर जो इमेज बनती है वो कैसी होती है, इमेजिनरी होती है, काल्पनिक होती है, वो एक्चुअल में एग्जिस्ट नहीं करती। तो फर्स्ट पॉइंट जो इसके अंदर हम डायग्राम के अंदर हमने नोट किया वो क्या था कि जो इमेज फॉर्म हो रही है हमारी वो कहाँ बन रही है, बिहाइंड दी, कहाँ बन रही है भाई, बिहाइंड दी मिरर, मिरर के पीछे बन रही है, बैक साइड में बन रही है। बैक साइड का मीन ये नहीं है कि उसके आप पीछे जाके देखेंगे तो आपको इमेज दिखाई देगी, नहीं, बन तो मिरर के अंदर ही से ही आपको दिखाई देती है, लेकिन वो मिरर के अंदर बन रही है, लेकिन इसीलिए हम उसको कह देते हैं बिहाइंड दी मिरर बन रही है, मिरर के पीछे साइड में। ठीक है, अब उसके बाद कैसी है, वर्चुअल है। कैसी है, वर्चुअल है। वर्चुअल क्यों है आपको पता है, क्योंकि इनसाइड दी मिरर बन रही है। वर्चुअल एंड इरेक्ट, क्यों? सीधी है बिल्कुल। हेड की तरफ क्या है? हेड है, और फुट की तरफ क्या है? फिट है हमारे, ठीक है। तो एंड इरेक्ट, इसलिए क्या है? इरेक्ट है। और क्या देखते हैं कि अगर ये हमारी किसकी दी है हाइट, ऑब्जेक्ट की, और इसकी क्या है? बढ़ गई, यानी कि इमेज क्या होगी? मैग्नीफाई होगी, बड़ी हो गई है हमारी, and larger than the object. Third point क्या आता है? लार्जर देन दी ऑब्जेक्ट, या हम सिंपली लिख सकते हैं मैग्नीफाइड। क्या लिख सकते हैं? मैग्नीफाइड भी लिख सकते हैं। तो जब भी हम किसी ऑब्जेक्ट को किसके बीच में रखते हैं, पोल्स के और focus के बीच में रखते हैं, तो उस टाइम पे जो हमारी इमेज फॉर्म होती है वो हमारी कहाँ होती है? बिहाइंड दी मिरर होती है। कैसी होती है? वर्चुअल होती है और इरेक्ट होती है, यानी कि सीधी होती है बिल्कुल। इरेक्ट का मतलब होता है सीधी, ऐसा नहीं है कि उल्टी हो गई हो कि हेड की जगह पे तो क्या आ गया, पैर आ गए, और पैर की जगह पे क्या आ जाता है, सिर आ जाता है। नहीं, ऐसा नहीं है, सिर की जगह पे सिर ही है, यानी कि हेड हेड पे टॉप सीधी खड़ी हुई है बिल्कुल। तो कैसी है? इरेक्ट है, larger than the object, object से क्या है? बड़ी है हमारी, यानी कि आपकी जो इमेज है वो मैग्नीफाई होगी। क्या होगी? मैग्नीफाई होगी। अब बहुत सारे स्टूडेंट्स को ये क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर ये नीचे से रेज आई या ऊपर आई, किस प्रकार से आई? भाई हम इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, रेज देखो हर डायरेक्शन से आती हैं, ठीक है। तो हमारी जो, वैसे अगर आप कहोगे सर ये आपने सिर्फ हेड हेड लिया, ये तो पूरी पे तो आपने लिए नहीं। एक्चुअल में क्या है कि हम सिर्फ टू ही पॉइंट्स पे लेते हैं, हमने सिर्फ हेड ले लिया और नीचे वाला प्रिंसिपल एक्सिस पे था तो उसको डायरेक्ट मिला देते हैं। जहां पर ये दोनों पॉइंट्स मिलते हैं हम वहां क्या कर देते हैं, एक इमेज तैयार कर देते हैं, ठीक है। एक्चुअल में जब हम किसी मिरर के अंदर देखते हैं तो हमारे शरीर से नंबर ऑफ लाइंस क्या करती हैं, रिफ्लेक्ट कर होती हैं। कहाँ जाती हैं? मिरर के ऊपर जाती हैं, वहां से रिफ्लेक्ट होकर हमारी क्या बनाती हैं, इमेज बनाती हैं, ठीक है। लेकिन अगर हम यहाँ पर हजारों की संख्या में या लाखों की संख्या में रेज बनाएंगे तो ये डायग्राम में आपको कुछ भी समझ में ही नहीं आएगा। अब कई बच्चे कह रहे होंगे सर आपने यहाँ पे टू ही रूल्स का यूज किया, बिल्कुल टू रूल्स का यूज किया, तो हमने थर्ड का क्यों नहीं किया? हम कर सकते हैं, ऐसा नहीं है कि हम नहीं कर सकते, बिल्कुल कर सकते हैं। थर्ड रूल क्या कहता है हमारा कि अगर कोई रे ऑफ लाइट्स एक एंगल बनाती है, जब फॉल होती है किसके ऊपर, पोल के ऊपर, तो एंगल बनाती है किसके साथ, ray of light and principal axis के बीच में, तो वो किसके इक्वल होता है हमारा एंगल, रिफ्लेक्शन के। यानी कि अगर रे ऑफ लाइट आती है हमारी इस प्रकार से, ये आई पोल के ऊपर, तो क्या करती है, रिफ्लेक्ट होने के बाद जो ये एंगल है हमारा, रिफ्लेक्टिंग एंगल, ये थीटा है, तो नीचे जो रिफ्लेक्टिंग एंगल होगा हमारा वो भी क्या होगा, थीटा ही होगा। क्या होगा, थीटा ही होगा। तो ये भी क्या होगा, थीटा ही होगा। जब आप इस प्रकार की भी अगर एंगल बनाएंगे तो भी ये जो लाइट है हमारी, ये रे ऑफ लाइट है जो हमारी, आप इसको भी पीछे की तरफ एक्सटेंड करेंगे तो वो भी कहाँ पर जाएगी, उसी पॉइंट पर जाकर मिलती है जिस पॉइंट पर हमारी पहले मिली हुई थी। तो ऐसा नहीं है कि हमें यही रूल यूज करना है या ये करना है, या आप कोई भी रूल यूज कर सकते हैं। लेकिन अब आप अगर यहाँ से फोकस से भी निकालते हैं, अगर यहाँ से ये लाइट इस प्रकार से, तो आप बताओ ये इंटरसेक्ट कर सकती है? क्यों नहीं कर रही है अब ये रूल? फोकस से अगर हम ये फोर्थ रूल यूज करते हैं तो ये क्यों नहीं कर रहा है, उसका रीजन ये है भाई, क्योंकि ये कहीं पर भी ऑब्जेक्ट को टच ही नहीं कर रहे हैं। किसको टच नहीं कर रहे? ऑब्जेक्ट को टच नहीं कर रहे। ऑब्जेक्ट को अगर आप टच नहीं करोगे तो फिर क्या होगा, इमेज कहाँ बनेगी? आप तो इमेज के पास गए ही नहीं। तो इसीलिए हम इस रूल का यूज यहाँ पर नहीं कर रहे हैं, हम सिर्फ किसका कर रहे हैं, इन थ्री रूल्स का यूज कर रहे हैं। अगर आपको इसका यूज करना है तो वो सिर्फ आप एक ही तरह से कर सकते हैं कि यहाँ से नीचे से रे ऑफ लाइट डालें यहाँ पर और उसको यहाँ पे लेके जाएं। जब आप एक्सटेंड करोगे तो पीछे वो उसी लाइन पे आ जाएगी। फोर्थ पॉइंट इस प्रकार से हम फॉलो कर सकते हैं। तो ये था भी हमारा फर्स्ट केस। I hope आपको अच्छे से समझ में आया। मैंने देखो आपको इसके अंदर चारों के चारों रूल्स बताए हैं कि आप किन्हीं भी टू रूल्स का यूज करके इमेज फॉर्म कर सकते हैं। इमेज हमेशा उसी पॉइंट पर बनती है, चाहे आप किन्हीं भी दो पॉइंट का यूज कर लीजिए, उससे कोई इफेक्ट नहीं पड़ेगा। कहीं कोई बच्चा ये सोचे कि नहीं सर ने ये दो ही रूल यूज किए, इन्हीं से बनती होगी, बाकी से नहीं बनेगी। नहीं, ऐसा नहीं होता। आप किसी भी प्रकार से किसी भी रूल का यूज करेंगे तो इमेज हमारी यहीं पर फॉर्म होती है। ठीक है, और कैसी होती है वो ये हमने नोट कर दिया। अगर आप ये रे डायग्राम बनाना चाहते हैं तो नोट कर सकते हैं। इसके बाद हमारा जो नेक्स्ट रे डायग्राम हम स्टडी करेंगे अभी, वो क्या होगा, एट दी फोकस. यानी कि जब हम ऑब्जेक्ट को कहां पर रख देते हैं, हमने अभी कहां रखा, फोकस और पोल के बीच में, अब कहां रखेंगे, फोकस के ऊपर। तो उस टाइम पे हमारी किस प्रकार से इमेज फॉर्म होती है, अब हम उसको स्टडी करेंगे। आप नोट कर लीजिए। अब हम जो स्टडी कर रहे हैं भाई, हमारा ये केस सेकंड है। इसके अंदर हमने ऑब्जेक्ट को कहाँ पे रखा, फोकस के ऊपर। कहाँ पे रखा हुआ है, फोकस के ऊपर। तो हमने कहाँ पे रखा भाई, फोकस के ऊपर रख दिया, किसको, ऑब्जेक्ट को। ठीक है, अब जैसा कि हमारा एक कैसा है, second case, image formed by a concave mirror when object placed at the focus of the mirror. तो मिरर का फोकस कहाँ था हमारा, यहाँ पर, उसी के ऊपर हमने क्या रखा, ऑब्जेक्ट को रखा।
तो अब यहाँ से हम इसकी इमेज फॉर्म करते हैं तो वो किस प्रकार से होती है, ठीक है। अब सबसे पहले हमारे, हम कोई भी टू रूल्स लेंगे, अभी थ्री नहीं यूज करेंगे। उसका रीज़न यह है कि अगर आप थ्री लेंगे तो वहाँ पर क्या होता है, बहुत सारी लाइन हो जाती हैं, इंटरसेक्ट हो जाती हैं। और अगर आप नोटबुक में या एग्जाम में कहीं पर भी इस प्रकार से बनाएंगे तो आपको कन्फ्यूजन रहेगी कि इनकमिंग कौन सी है और रिफ्लेक्टेड कौन सी है। तो इन that case आप क्या कीजिए, टू ही रेज का यूज कीजिए। चाहें तो कर सकते हैं थ्री का, अगर आपके पास अलग अलग कलर्स हैं या आप उस प्रकार से कर सकते हैं, लेकिन अकॉर्डिंग टू आप दो भी बना सकते हैं, क्योंकि हमें मिनिमम कोई भी रे डायग्राम या इमेज फॉर्म करने के लिए टू लाइंस चाहिए, तो हम दो से भी बना सकते हैं। तो मैं आपको जो बना के दिखा रहा हूँ यहाँ पर वो टू ही रे का यूज कर सकते हैं, कोई भी हो सकती है टू रूल्स, हम किन्हीं का भी यूज कर सकते हैं, ठीक है। तो हम अब क्या करते हैं कि हमने क्या किया है कि incident ray of light fall की किसके ऊपर, ऑब्जेक्ट है हमारे पास, ठीक है। तो यहाँ पे ये लाइट क्या होती है, फॉल होती है इस प्रकार से, राइट। अब आफ्टर रिफ्लेक्शन ये पैरेलल आ रही थी, किसके पैरेलल आ रही थी, प्रिंसिपल एक्सिस के। तो क्या करती है, focus से क्रॉस करती है। तो ये इसका focus था, focus से क्रॉस करके गई है। किससे क्रॉस करती है, focus से क्रॉस करती है हमारी। तो ये क्या है हमारा focus, ठीक है भाई। तो ये हमारी कौन सी थी, इंसिडेंट रे फर्स्ट, और ये क्या होगी, रेड वाली रिफ्लेक्टेड रे हो गई हमारी। अब जो सेंटर ऑफ कर्वेचर से हमारी रे ऑफ लाइट आती है वो क्या करती है, रिट्रेस करती है इट्स ओन पाथ, यानी कि ये इसी रास्ते से गई तो ये क्या होगी, इंसिडेंट रे, और रिफ्लेक्ट होके वापस आ गई तो वो क्या होगी, रिफ्लेक्टेड। मैंने रिफ्लेक्टेड को रेड से नोट कर दिया और इंसिडेंट को एरो के सिंबल से, ठीक है, यानी कि इसी रास्ते से जा रही है और इसी से आ रही है। अब जब हमारी इमेज जो फॉर्म होती है वो कहाँ पर फॉर्म होती है, कहाँ पर, जब दोनों की दोनों लाइट्स क्या करती हैं, एक दूसरे को इंटरसेक्ट करती हैं। अब अगर हम इन दोनों रिफ्लेक्टेड रेज को देखें तो ये दोनों की दोनों क्या हैं, पैरेलल हैं टू ईच अदर। क्या है, पैरेलल है। पैरेलल है तो इसका मीन ये है कि भाई ये कहीं पर भी नहीं टकराएंगी, ठीक है। इनको अगर इमेज फॉर्म करनी है तो इनका डिस्टेंस हमारे पास बहुत ज़्यादा दूर जाके इनकी इमेज फॉर्म होती है। इसका एग्जाम्पल के लिए मैं आपको एक एग्जाम्पल दे देता हूँ। सन से जो हमारी लाइट्स आती हैं, जब वो हमारी अर्थ तक आती हैं तो क्या होती हैं, बहुत ज़्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करके आती हैं, जिसके कारण वो किस प्रकार हो जाती है, पैरेलल हो जाती है टू ईच अदर। इसीलिए जब भी कोई यानी कि रे ऑफ लाइट हमारी पैरेलल चलती हैं तो क्या होती हैं, इंटरसेक्ट नहीं करती, तो उनकी जो इमेज बनती है हमारी वो कहाँ पर बनती है, एट दी इन्फिनिटी। तो हम इसको कहाँ पर कहेंगे कि कहाँ पर बनेगी इमेज हमारी, इन्फिनिटी पे। ये इसी प्रकार चली जाएंगी। इसमें आपको सिर्फ यही लिखना है, कहाँ बनेगी, एट दी इन्फिनिटी।
इमेज क्या बनेगी? इमेज बनेगी। इमेज कहाँ बनेगी आपकी? इन्फिनिटी पे बनेगी। यही आपका रे डायग्राम होगा, इसका सिंपल सा रे डायग्राम है, ठीक है। यानी कि जब भी आपकी कोई पैरेलल रे ऑफ लाइट आएंगी, आए या जाएं, अगर पैरेलल आ रही हैं तो समझ लो आप, अगर आ रही हैं तो इन्फिनिटी से आ रही हैं, जैसे सन से आती हैं, ठीक है। और अगर जा रही हैं तो भी कहाँ पर जाएंगी? इन्फिनिटी तक जाएंगी, और उनकी इमेज भी वहीं पर बनेगी जो हमें विजुलाइज नहीं होती। अब इससे हमें और क्या पता चलता है, तो हम यहाँ पर अगर हम देखें कि भाई ठीक है सर इन्फिनिटी पे बनेगी, लेकिन वो कैसी बनेगी, मतलब रियल बनेगी, वर्चुअल बनेगी, या किस प्रकार से बनेगी, इरेक्ट होगी, इन्वर्टेड होगी। तो हम उन पॉइंट्स को लिखते हैं। फर्स्ट पॉइंट आता है हमारा, कहाँ बनेगी हमारी? एट दी इन्फिनिटी। इमेज कहाँ पर बनेगी? इन्फिनिटी पर बनेगी। सेकंड पॉइंट आता है कि वो कैसी बनेगी। मिरर है हमारा, मिरर से पीछे तो नहीं बन रही है हमारी इमेज, नहीं बनी, तो पीछे बनती तो क्या होती है? वर्चुअल। लेकिन ये कहाँ बन रही है? आगे है मिरर से, चाहे कितनी ही दूर जाके बने, लेकिन मिरर से तो रिफ्लेक्ट होकर आगे ही आ रही है, तो कैसी बनेगी? रियल बनेगी। सेकंड कैसी बनती है? रियल बनती है, रियल एंड और कैसी बनेगी? कैसी बनेगी? क्या ये हमारी जो है इमेज वो इन्वर्टेड है या सीधी है, यानी कि जो हमारी इमेज फॉर्म हो रही है वो किस प्रकार की है, इरेक्ट है या इन्वर्टेड है। तो आप क्या देखते हैं हम इसके अंदर, अगर हमारी प्रिंसिपल एक्सिस से ऊपर बनती ये इमेज तो क्या होती? इरेक्ट होती। लेकिन ये कहाँ बन रही है? प्रिंसिपल एक्सिस से नीचे बन रही है, तो रियल एंड इन्वर्टेड होगी। ये कैसी होगी? इन्वर्टेड, यानी कि इमेज हमारी उल्टी बनेगी। अगर हम वैसे भी अगर एग्जांपल लेके देखें तो हेड ये है, तो हेड यहाँ पर बनेगा हमारा जहाँ भी टकराएगी, और ये हमारा प्रिंसिपल एक्सिस पे हम क्या रखते हैं, हमारे पैर हमेशा ही पैर होते हैं, तो क्या हो जाएगा, आदमी उल्टा दिखाई देगा इसके अंदर। तो हमारी जो इमेज फॉर्म होती है हमारी वो कैसी दिखाई देती है? इन्वर्टेड होती है। अब कैसी दिखेगी? मैग्नीफाइड होगी, स्मॉल होगी या कैसी होगी? देखो यहाँ तक तो ये टकराती ही नहीं, क्या पता कितनी नीचे जाके टकराएंगे, कितनी दूर जाके टकराएंगे, तो क्या होगी? हाईली मैग्नीफाइड होगी, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़ी होगी, इससे तो बहुत ज़्यादा बड़ी होगी। तो थर्ड पॉइंट पे जो आता है वो क्या आता है? हाईली मैग्नीफाइड। क्या होगी? हाईली मैग्नीफाइड होगी, यानी कि बहुत ज़्यादा बड़ी इमेज बनेगी, ठीक है। क्या बनेगी? बहुत ज़्यादा बड़ी इमेज बनेगी। तो ये था भाई हमारा सेकंड केस। हाँ, जब आप बुक के अंदर या नोटबुक में कहीं पर भी बनाएंगे एग्जाम में, तो आपको इनको नेमिंग देनी पड़ेगी भैया आपको कि हमने एक रे ऑफ लाइट ली ए बी, ठीक है, ये इस प्रकार से जाती है, कहाँ पर टकराई, बी पॉइंट पे रिफ्लेक्ट होके क्या गई, बी सी गई। ये हमारी कहाँ से क्रॉस हुई, इस प्रकार से आपको पूरी एक्सप्लेनेशन करना पड़ेगा, इसका इनकी नेमिंग देनी पड़ेगी आपको। ये यहाँ पे टकराती है, ये बी हो गया तो इसको हमने ई मान लिया, ठीक है, ये एफ हो गई, ray of light E F चली गई, कहाँ से गई, सेंटर ऑफ कर्वेचर से। क्यों गई, क्योंकि ट्रेस इट्स ओवन पाथ। ये सारी बातें आपको लिखनी पड़ेंगी, ये मैं आपको सिर्फ मौखिक बता रहा हूँ, ठीक है, वोकल भाषा में बता रहा हूँ, लेकिन आपको ये रिटर्न करनी पड़ेंगी जब आप एग्जाम के अंदर इनके बारे में लिखेंगे, ठीक है। तो ये थे भी हमारे, आज हमने टू केसेस स्टडी किए, अभी हमारे फोर केसेस और भी रहते हैं, ठीक है। तो आने वाली नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम उनको स्टडी करेंगे। आई होप आपको ये अच्छी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर प्लीज़ वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक कर दिया करो भाई, मेरा भी तो हौसला बढ़ना चाहिए ना कि आपको वीडियो पसंद आती है, ठीक है। तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हाँ, चैनल को सब्सक्राइब मत करना मत भूलना। सब्सक्राइब आपको करना ही करना है, कर लीजिए, फ्री ऑफ कॉस्ट है, ठीक है, उसका आपको कोई चार्जेस नहीं लग रहा, और लाइक करने का भी नहीं है और शेयर करने का भी नहीं है। तो प्लीज़ फ्री में कुछ हो रहा है तो वो तो कर दो भाई, ठीक है। तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। तो इसी के साथ मुझे भी इजाज़त दीजिए, फिर मिलते हैं नेक्स्ट टाइम नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thank You.